Hello everyone, welcome to Free Study. So this is last video for October current affairs compilation. आज हम पेज नंबर 146 टू 160 करेंगे। ये जो पेज नंबर है ये इनसाइट्स आईएएस के पीडीएफ के अकॉर्डिंग है, ताकि आपको थोड़ा आइडिया रहे कि हम कौन से पेजेस कवर कर रहे हैं। सो टोटल 160 पेजेस थे एंड हमने 145 पेजेस कवर कर लिए थे। आज 146 टू 160 कवर करेंगे। ओके, then कल से आपकी नवंबर की जो कंपाइलेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी। बिफोर that channel को subscribe कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए। एंड अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं जो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर मिल जाएगी। सो let's start. सबसे पहले करेंगे इस कल इंटरनेशनल एशिया एरिया, तो इसको शॉर्ट फॉर्म में एस आई ए ए भी कहते हैं एंड इसे होस्ट करेगा जम्मू एंड कश्मीर। तो ये fiftieth S I A A congress है जो कि 2021 के अंदर होस्ट की जाएगी। नेम से आपको पता चल रहा होगा this is Asia area. So ये 1934 में फॉर्म हुई थी, बनाई गई थी। एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो जिसका मेन एम ये है कि पूरी कंट्री के अंदर, सभी कंट्रीज़ के अंदर, ख़ास तौर पे एशिया के अंदर जो टूरिज्म है वो बढ़े, फ्रेंडशिप बढ़े। एंड ये एक तरीके से बोला जा सकता है कि पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा नेटवर्क है टूरिज्म प्रोफेशनल्स का। मीन्स यहाँ पे जो टूरिज्म प्रोफेशनल्स हैं वो आपको उनका नेटवर्क देखने को बहुत अच्छा मिलेगा। इसके अंदर डायरेक्टर्स होते हैं, एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, एक एफिलिएटेड मेंबर होते हैं वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के, एंड हर साल ये एनुअल वर्ल्ड कांग्रेस भी हेल्ड करते हैं। ओके, सो इसे ध्यान रखिएगा। इस बार कौन करेगा? जम्मू एंड कश्मीर। ये फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स हैं। आधे फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स हमने कल की वीडियो के अंदर किए थे, बट फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स जो होते हैं उनको कवर करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, सो आधे हम आज कर रहे हैं। Then देखिए दस बज, दस हफ्ते दस बजे दस मिनट कैंपेन, तो ये आपके जो दिल्ली गवर्नमेंट के जो चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने स्टार्ट किया था। एंटी डेंगू कैंपेन है था एंड एक नवंबर से पंद्रह नवंबर तक ये चला। तो इसके अंदर हर संडे को दस मिनट देनी थी कि कोई भी मीन्स पानी जो है वो रुका हुआ ना हो घर में, ताकि वहाँ पे मच्छर जो है वो पैदा ना हो सके। एंड गोवा के अंदर भी एक थोड़ी आप स्कीम नाम ध्यान रखिएगा, हर घर जल स्टेट। तो गोवा जो है वो एक ऐसे स्टेट बन गई है जिन्होंने पीने का पानी, टैप वाटर, ठीक है, नल का पानी जिसे कहते हैं, तो वहाँ के दो लाख तीस हज़ार रूरल हाउस होल्ड्स को दिया। तो गोवा को ये उपाधि गई है हर घर जल स्टेट। ठीक है, ध्यान रखिएगा, शॉर्ट नोट्स में भी आप लिख सकते हैं, अदरवाइज ये आपका प्रीलिम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है। Then देखिए भाई तारू सिंह, तो भाई तारू सिंह आ, की जो एनिवर्सरी थी वो थ्री हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी थी, मीन्स तीन सौ साल पहले इनका जन्म हुआ था सत्रह सौ बीस में। सिख मार्टियर है, मार्टियर मीन्स जिन्होंने अपना जो आ, बलिदान दिया एक तरीके से। एंड इनका जो इन्होंने ये कहा था कि मतलब इस्लाम में कन्वर्ट होने के बजाय मैं अपने जो सर है वो स्कैल्प कराना पसंद करूँगा।
मीन्स एक तरीके से अपने सारे बालों को आ, मुंडन करवा देना, एक तरीके से सारे बाल निकलवा देना। तो अब पढ़ते हैं गो आ, गो सत्व कवच। तो गो सत्व कवच जो है वो रेडिएशन को रिड्यूस करता है। जो मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, एक चिप बनाई जाएगी, काउ डंग से बनाई जाएगी, मीन्स जो गाय का गोबर होता है उससे बनाई जाएगी। कौन बनाएगा? श्री जी गौशाला बनाएगी। एंड इसकी खास बात ये होगी कि इसमें रेडिएशन काफ़ी कम होगी। Then देखिए single SBI branch for all FCRA account, जितने भी फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंदर अकाउंट्स हैं, इनको ministry of home affairs regulate करती है, ये ध्यान रखिएगा। एंड इसको देखिए हम एक साल से करंट अफेयर्स के अंदर पढ़ रहे हैं, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक जो एसबीआई है एक ही ब्रांच काम करेगी सभी एफसीआरए अकाउंट्स के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ये कहा था कि अगर कोई भी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कोई भी फॉरेन डोनेशन रिसीव करती है तो वो किसी और बैंक अकाउंट में रिसीव नहीं कर सकती, सिर्फ एसबीआई ब्रांच में ही रिसीव करेगी। Then देखिए कुछ प्लेसेस इन न्यूज़, चुसुल, तो ये हमने सितंबर के करंट अफेयर कंपाइलेशन में भी करा था। एक गांव है लेह लद्दाख के अंदर, लेह लद्दाख जम्मू कश्मीर, आ, जम्मू कश्मीर तो खैर अब अलग टेरिटरी हो गई, लद्दाख है अलग टेरिटरी है। ये दुर्बुक तहसील के अंदर है। इसके पास ही आपको रेजांगला मिलेगा, पैंगोंग लेक मिलेगी फोर थ्री सिक्स ज़ीरो मीटर की हाइट पे। एंड बॉर्डर रोड जो बॉर्डर पर्सोनल मीटिंग पॉइंट्स है, ये मीन्स इंडियन आर्मी एंड जो चाइना के जो पर्सोनल एम्प्लॉयज़ होते हैं वो यहाँ पर एक तरीके से मिलते हैं ऑफिशियली तरीके से। एंड ये प्लेस फेमस है क्योंकि नवंबर 1962 में जब चाइना के साथ इंडिया की लड़ाई हुई थी तब वहाँ पे लास्ट मैन लास्ट राउंड था, लेकिन आ, बदकिस्मती से हमारे हाथ से ये एरिया निकल गया था एंड जो चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया था। Then देखिए अर्थ शॉट प्राइस, मैं कुछ डायग्राम्स आपको दिखाऊंगी जब ये सभी हम करंट अफेयर का ये जो पीडीएफ करेंगे, इसके बाद मैं आपको इनसाइट्स आईएएस के पीडीएफ के ही जो स्क्रीनशॉट्स लिए हुए हैं तो वो मैं आपको दिखाऊंगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखा कीजिए। Then देखिए अर्थ शॉट प्राइस, तो अर्थ शॉट प्राइस जो है वो Prince William and Royal Foundation ने स्टार्ट किया है, तो ये ज़रूरी है ध्यान रखना कि किसने लॉन्च किया है, तो Prince William and Royal Foundation ने। इसके अंदर 50 मिलियन यूरोज या फिर 65, जो 65 यूएस डॉलर्स मिलेंगे एक तरीके से, इसलिए क्योंकि एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट क्राइसिस के लिए इन्होंने काम किया है, प्लान प्लैनेट को रिपेयर करने की कोशिश की है। पांच चैलेंजेस इसके अंदर होते हैं जो नेचर को प्रोटेक्ट करे, रीस्टोर करे, हमारी हवा को साफ करे, ओशियंस को रिवाइव करें, एक वेस्ट फ्री वर्ल्ड बनाया जाए एंड हमारी क्लाइमेट जो चेंजेस की प्रॉब्लम है उनको ठीक करने की कोशिश करें। Then देखिए what are murder hornets and furry pus कैटरपिलर्स। तो मैं इसकी आपको डायग्राम दिखाऊंगी। ये थोड़ा मधुमक्खी जैसा देखने में होता है। इसका जो नाम है वो एक कैट के बाद रखा गया है एंड लार्वा स्टेज के अंदर इसको पाया जाता है, ठीक है। Then इसका जो मेटामॉर्फोसिस के बाद जो ये इंसेक्टर है कोई आ, खतरा नहीं रहता, लेकिन मेटामॉर्फोसिस एक स्टेज होती है एंड उसके पहले ये बहुत खतरनाक होता है। यूएस के अंदर ये बहुत ही ज़्यादा जहरीला पाया गया है, तो इसको नाम दिया गया है murder hornet. Japan and East Asia का ये नेटिव है, मीन्स यहीं से इसकी उत्पत्ति स्टार्ट होती है। हनी बीज के जैसा दिखता है एंड ह्यूमन बींग्स के लिए खतरा है। इसकी जो पॉपुलेशन है वो यूएस के अंदर बढ़ रही है। Then देखिए एक्वापोनिक्स एक टेक्निक होती है जिसके अंदर फिश एंड जो प्लैनेट्स हैं वो एक ही साथ ग्रो हो पाएंगे। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगी डायग्राम। एक जो एक्वेरियम है उसके अंदर इनको ग्रो किया जा रहा है। आपके नीचे जो है वो फिश है और ऊपर आपके क्या है, प्लांट्स हैं। तो ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। यहाँ से जो फिश है वो प्लांट को फर्टिलाइज़र देता है एंड प्लांट इसके बदले में आप जो पानी है उसको क्या करते हैं, फिल्टर। तो ये मैं अभी आपको डायग्राम में दिखाऊंगी। Then देखिए what is new Shepard rocket system. तो ये नया शेफर्ड रॉकेट सिस्टम क्या है? तो ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि टूरिस्ट को स्पेस के अंदर लेकर जाएगा। इसका सेवन्थ टेस्ट कंप्लीट किया गया है। किसने बनाया है? अमेजॉन के फाउंडर जेस जेफ बीजो स्पेस कंपनी ने बनाया है एंड जिसका नाम ब्लू ओरिजिन भी है। इसका नाम एलेप शेफर्ड के बाद रखा गया है। ये फर्स्ट अमेरिकन थे जो स्पेस में गए थे। अर्थ से ऊपर हंड्रेड किलोमीटर ऊपर इनको लेकर जाएंगे। एस्ट्रोनॉट्स एंड जो रिसर्च रिसर्चर्स हैं उन्हें भी लेकर जाएगा कर्मन लाइन के ऊपर। कर्मन लाइन मीन्स एक ऐसा एरिया जो कि internationally recognised boundary of space है। मीन्स एक बाउंड्री जैसे बना देना कि ये जो बाउंड्री है इसका नाम कर्मन लाइन है, इसके ऊपर कोई जाएगा तो मीन्स उसने कर्मन लाइन को क्रॉस कर दिया है। Then देखिए एनफ्यूज़र। एनफ्यूज़र क्या है? एनवायरनमेंट इंफॉर्मेशन फ्यूजन सर्विस। तो ये एक high resolution city scale model है जो कि दिल्ली के लिए लॉन्च किया गया एंड इसे ऑर्गेनाइज किया इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ताकि ये देखा जा सके कि कौन से एरियाज़ हैं जहाँ पर एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है। तो ये फिनिश जो मेट्रोलॉजिकल इंस्टीट्यूट है उसके साथ भी मिलकर काम करेंगे ताकि हमारा जो दिल्ली का एनवायरनमेंट है उसे बचाया जा सके। Then देखिए Pakistan re elected to UN rights body. तो पाकिस्तान जो है वो यूएन राइट्स बॉडी के अंदर दोबारा से री इलेक्ट हो गया है। पांच कैंडिडेट्स के अंदर से जो एशिया पैसिफिक रीजन है एंड चार सीट्स के लिए लड़ाई मन से लड़ाई नहीं इलेक्शंस होते हैं यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, तो पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा वोट्स मिले।
एंड ये जनवरी फर्स्ट 2018 से भी सर्व कर रहे हैं। अब अट्ठारह से लेके इक्कीस तक करेंगे, फिर इक्कीस से इनके अगले तीन साल दोबारा से शुरू हो जाएंगे। Then देखिए ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल, जिसे हम बार्क भी कहते हैं, कल भी हमने ये पढ़ा था जब हमने अर्नब गोस्वामी का केस पढ़ा था। तो इसके अंदर ये एक इंडस्ट्री है जहाँ पे एडवर्टाइजर्स होते हैं, एड एजेंसीज होती हैं, कंपनीज होती हैं, एंड इन्हें कौन रिप्रेजेंट करते हैं? Indian Society of Advertisers, Indian Broadcasting Foundation and advertising Agencies Association of India. 2010 में इसे क्रिएट किया गया था एंड ये आई एंड बी इंडस्ट्री के अंदर आते हैं, मीन्स आपकी जो ब्रॉडकास्टिंग इंडस्ट्री है वो उनके थ्रू ये रजिस्टर्ड हैं एंड टेलीविज़न रेटिंग्स का काम करते हैं, टी आर पीज़ ये निकालते हैं। Then देखिए नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क, तो नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क आपका भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर है। अगेन ये सितंबर में भी था and Chandaka Dampara wild life sanctuary के पास है। World Association of Zoos and Aquarium का ये पार्ट है। एंड जो पहला जो कैप्टिव ब्रीडिंग हुई इंडेंजर्ड घड़ियाल्स की, वह ये भी इसके अंदर पाया जाता है। टाइगर्स का ये अच्छा जू है। कंजिया लेक यहाँ पर जो है वो एक वेटलैंड है नेशनल इंपॉर्टेंस की। यहाँ पे ब्रीडिंग सेंटर है Indian pangolin and long billed vultures का। So this is very important, long billed vultures का ये ब्रीडिंग सेंटर है। पहली बार यहाँ पे 2012 में इंडियन रैटल्स की ब्रीडिंग भी रिकॉर्ड की गई थी। एंड यहाँ इसी के नाम पे एक एक्सप्रेस ट्रेन भी है जिसका नाम है नंदनकानन एक्सप्रेस। तीन में से एक जू जो है वो यहाँ पर लॉन्ग बिल्ड वल्चर पाए जाते हैं। पहला यहाँ पे मेलानिस्टिक टाइगर का भी जन्म हुआ था 2014 में। एंड इन्होंने अभी न्यूज़ में ये है क्योंकि दोबारा से जो प्रोग्राम है अडॉप्ट एन एनिमल, ये प्रोग्राम इन्होंने दोबारा से स्टार्ट कर दिया है नंदनकानन जू ने, ठीक है, जो कि कहाँ है, उड़ीसा के अंदर। Then देखिए People's Alliance for Gupkar Declaration, again कल भी मैंने किया करवाया था ये आपको OCTOBER के करंट अफेयर्स कंपाइलेशन में ही। 4 अगस्त 2019 से पहले कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मिलकर एक ग्रुप बनाया, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था वो फाइव अगस्त को ले लिया था आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करके। फिर 22 अगस्त को दोबारा से 2020 में इसी साल छः और पार्टीज़ ने इसे साइन किया। ताइवान स्ट्रेट 110 मीटर वाइड चैनल है जो कि आपको चाइना के बीच में मिलेगा एंड इसको फॉर्मोसा स्ट्रेट या ताई हाई भी कहते हैं। ये साउथ चाइना सी का पार्ट है। न्यूज़ में इसलिए है, ये न्यू न्यूज़ है, I think मैं इसका नंबर डालना भूल गई हूँ। ये मैं आपको दिखाऊंगी। चाइना से ही थोड़ा अलग एरिया पड़ता है चाइना ताइवान। तो यहाँ पर जो यूएस की जो वॉरशिप्स आ गई हैं इस स्ट्रेट के अंदर, स्ट्रेट ऑफ जैसे कि हॉर्मोज हो गया, तो इस तरीके से जो एक तरीके से गलियारा जो होता है निकलने का, तो उसकी वजह से चाइना क्या है, परेशान है। Then देखिए रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ इनिशिएटिव, तो ये दिल्ली गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। आज के हम, मैं आपको दिखाऊंगी, दिल्ली गवर्नमेंट बहुत कुछ कुछ करती रहती है, काफ़ी सारे इनिशिएटिव, जैसे कि अभी दस बजे दस हफ्ते लिया, अभी हम ग्रीन लाइट देखेंगे। अभी आप ये देखिए जैसे ही रेड लाइट ऑन होगी तो गाड़ी ऑफ हो जाएंगी। तो ये दिल्ली गवर्नमेंट ने लिया है ताकि युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध कैंपेन, तो ये कैंपेन इन्होंने चलाया है जो हमने कल भी स्टार्ट किया था। वन करोड़ व्हीकल्स जो हैं उनसे 1.5 जो टन्स हैं वो एक तरीके से प्रदूषण का बोल सकते हैं। P M ten particulate matter ten जो है वो रिड्यूस होगा, पर्टिकुलेट मैटर 2.5 रिड्यूस होगा 0.4 टन से एंड 10 रिड्यूस होगा 1.5 से। ये जो P M ten and P M two point five होते हैं, ये पर्टिकुलेट मैटर जो छोटे छोटे कण होते हैं ना, उनका डायमीटर होता है। So this is ten and two point five. Then देखिए ईट राइट मूवमेंट, सही खाओ movement, food safety and food stand food safety and standard authority of India ने लॉन्च किया था 2018 में, ताकि जो ऑयल, सॉल्ट, शुगर 30% तक कम करना है अगले तीन सालों में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर आप मेंस दे रहे हैं जनवरी में तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर हेल्थ से रिलेटेड कुछ पूछा जाता है तो। Then देखिए महिला किसान दिवस 15 OCTOBER को मनाया जाता है एंड इंटरनेशनल डे भी होता है रूरल विमेन का, ताकि जो विमेन फार्मर्स हैं, जो खेती करते हैं, जो किसान हैं, जो औरतें, उनके लिए अवेयरनेस की क्रिएट की जा सके एंड उनको एनकरेज कर सकें कि आप अच्छा काम कर रहे हैं एंड आप करते रहें। Then देखिए outcomes of third assembly of international solar alliance, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस हुआ, इंडिया एंड फ्रांस जो है वो दोबारा से प्रेसिडेंट एंड को प्रेसिडेंट बन गए। एक coalition for sustainable climate action हुआ, इसके थ्रू कुछ इनिशिएटिव्स अप्रूव किए गए। तीन अवार्ड्स ध्यान रखिएगा इसके अंदर। एक है आपका विश्वेश्वरैया अवार्ड, मीन्स ये उन लोगों को दिया जाता है जिनकी बहुत अच्छी सोलर कैपेसिटी है, ये जापान एंड नीदरलैंड्स को दिया गया। दूसरा अवार्ड होता है कल्पना चावला अवार्ड, जो कि साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स को दिया जाता है। तीसरा होता है दिवाकर अवार्ड, जो कि ऐसे लोग जो कि डिफरेंटली एबल्ड पीपल हैं, वो लोग अगर काम करते हैं क्लाइमेट के लिए उन्हें दिया जाता है। Then देखिए कैस्पियन वॉर गेम्स, तो कैस्पियन एक सी का नाम है एंड रशिया ने, आपको पता होगा रशिया का interference Armenia and Azerbaijan area के अंदर, कल हमने करा भी था नुकोर नुकोर्नो एरिया के बारे में। तो ये अजरबैजान के एशरोन जो एब्शेरोन पेनिनसुला है उसके नॉर्थ साइड में पड़ता है, वहाँ पे जो वॉर गेम है वो स्टार्ट हो गए हैं एंड ये रशिया ने स्टार्ट कराए हैं। तो इसका आप थोड़ा एरियाज देख लीजिएगा, बाकी डायग्राम में आएगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अगर प्रोसीडिंग्स पर कोई भी स्टे लगाया जाता है तो वो छः महीने तक ही वैलिड हो सकता है, अगर उसके बाद भी उसे बढ़ाना है तो उसके लिए कोई अच्छा कारण होना चाहिए। कोर्ट ने इसको 2013 की स्टेटमेंट को रीइटरेट करते हुए कहा, क्योंकि तब भी एक केस आया था Asian resurfacing of road agency private limited का, तो अब दोबारा से कोर्ट ने कहा है कि अगर छः महीने के स्टे जो है वो कंटिन्यू करना है तो छः महीने तक कंटिन्यू रहेगा स्टे, उसके बाद दोबारा से परमिशन लेनी होगी। Then देखिए जोजिला टनल, तो जोजिला टनल अगर आप जम्मू कश्मीर जाएंगे तो ज़रूर देखिएगा। श्रीनगर वैली एंड जो लेह है, लेह लद्दाख जो है उसके बीच में है। ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने इसे लॉन्च किया है। एशिया का लॉन्गेस्ट बाई डायरेक्शनल टनल है, ठीक है, मीन्स दोनों तरफ से। एंड ये श्रीनगर, द्रास, कारगिल, लेह को कनेक्ट करेगा एक टनल के थ्रू। ग्यारह सौ पाँच सौ किलोमीटर ऊपर है ये सी लेवल के, 14.15 किलोमीटर लंबा है। इससे जो 434 किलोमीटर का जो श्रीनगर से लेके कारगिल तक, लेह तक जो एन एच वन है वो एरिया जो है बिना किसी एवलेंचेस के, मीन्स जो पहाड़ वगैरह होते हैं उनके क्रॉस किए बिना ही आप इन एरियाज़ में चले जाएंगे। एंड टाइम देखिए तीन घंटे के बजाय सिर्फ पंद्रह मिनट लगेंगे। So this is very important, ठीक है। कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने। Then देखिए राष्ट्रीय आजीविका मिशन, तो राष्ट्रीय आजीविका मिशन का जो ऑफिशियल नेम है वो है Deen Dayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission. Ministry of rural development ने इसे लॉन्च किया है। जो गांव के अंदर जो पुअर हैं, रूरल विमेन हैं, वो अपना सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाएं एंड कुछ इस तरीके का इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करें, मीन्स पैसे जिससे अर्न हो सके ताकि पावर्टी को रिमूव किया जा सके। कुछ स्कीम्स बताई गई हैं कि क्या-क्या काम किया जा सकता है। एक तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स वहाँ पर बनाए जाएंगे, स्टार्टअप विलेज एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम्स बनाए जाएंगे, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना बनाई जाएगी, ठीक है। सो ये सभी इसीलिए हैं ताकि उनको अच्छे से भर पेट खाना मिल सके एंड वहाँ पे जो गरीबी है वो दूर की जा सके। Then देखिए Israel and Bahrain to formalise diplomatic ties, तो एक यूएस ने इनका एग्रीमेंट साइन करवाया है इजराइल एंड बहरीन का। अब यूएई एंड बहरीन जो है वो तीसरी और चौथी अरब स्टेटमेंट्स, स्टेट्स बन गई हैं जो कि इसराइल के साथ जो टाइज हैं वो फॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रही हैं। 1979 में भी एक पीस डील हुई थी इजिप्ट के साथ इसराइल की, एंड 1994 में हुई थी जॉर्डन के साथ। तो इजिप्ट हो गई फर्स्ट, जॉर्डन हो गई सेकेंड, थर्ड हो गई यूएई एंड फोर्थ हो गई बहरीन। किसने करवाया है? यूएस ने। Then देखिए skinks of India by zoological survey of India, तो ये मैं स्किंक्स आपको भी डायग्राम के अंदर भी दिखाऊंगी। आ, कुछ स्पीशीज़ हैं, सांप जैसे दिखते हैं, सांप हैं नहीं लेकिन। तो इंडिया इनके, आ, इंडिया के अंदर 62 स्पीशीज़ पाए गए हैं। 57% जो स्किंक्स हैं यानी कि 33 स्पीशीज़ जो हैं वो इंडिया में ही पाए जाते हैं, एंडेमिक हैं, हिमालयाज, फॉरेस्ट, डेजर्ट्स में मिलते हैं।
पूरे वर्ल्ड में 1602 स्पीशीज़ हैं, जबकि इंडिया में 4% से भी कम, क्योंकि देखो पूरे वर्ल्ड में 1602 हैं, इंडिया के अंदर सिर्फ 62 ही हैं। ओके, then देखिए what are skinks, तो स्किंक्स क्या होते हैं, तो ये थोड़े रेप्टाइल्स होते हैं, ठीक है, इन्हें रेप्टाइल्स बोल सकते हैं। एंड इनकी जो नेक है, कोई स्केल्स नहीं आपको दिखाई देंगे, लेग्स जो है वो या तो छोटी दिखाई देंगी या होंगी ही नहीं, लॉन्ग बॉडीज़ हैं। तो अभी मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगी। Then देखिए साधना पास, तो साधना पास हम डायग्राम में भी देखेंगे। इसका जो पहले नाम था वो था नस्तचुम पास, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ये है, हिमालयाज के अंदर लोकेटेड है। ये कनेक्ट करेगा जो कुपवाड़ा वहाँ की डिस्ट्रिक्ट है उसके करनाल तहसील को, करनाह तहसील को बाकी इंडिया एडमिनिस्ट्रेड कश्मीर वैली से। श्रा-, शम्सब्री माउंटेनियस रीजन के अंदर ये लोकेटेड है। Then देखिए स्लीनेक्स 20, तो स्लीनेक्स से थोड़ा एस से ध्यान रखिएगा, ये श्रीलंका एंड इंडिया की नेवी के बीच में है। इसका जो लास्ट एडिशन है वो हुआ था त्रिकोमाली श्रीलंका के अंदर, पहला हुआ था 2005 में। Then देखिए scale India map, scale India map जो है वो लेदर सेक्टर स्किल काउंसिल ने, अ, लॉन्च किया है, skill certification assessment for leather employees that is scale. तो ये एक इंडिया एंड्रॉयड ऐप होगी जो कि ये देखेगी कि किस तरीके का जो लेदर है वो यूज़ किया जा रहा है एंड जो उसकी क्वालिटी है वो अच्छी है भी या नहीं। तो ये जो लेदर सेक्टर स्किल काउंसिल है ये 2012 में बनाई गई थी एंड इसको अप्रूवल मिल चुका है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन से भी। Then देखिए ग्राउंड आईसीटी चैलेंज, तो ग्राउंड आईसीटी, आईसीटी आप ध्यान रख सकते हैं, information and technology ministry and national Jal Jeevan mission से। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको सर्विस अच्छी दी जाएंगी, सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं क्रिएट किया जाएगा, ठीक है। तो आपको ये एक चैलेंज दे रहे हैं कि जो इस चैलेंज पर खरा उतरेगा उसको, आ, 50 लाख रुपए का प्राइज मिलेगा एंड जो रनर अप होगा उन्हें 20-20 लाख का, ठीक है। तो national Jal Jeevan mission and MeitY का ये कैंपेन है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, डायग्राम इसके अंदर आएगी तो मैं डायग्राम आपको दिखाऊंगी। Then देखिए कंट्री का पहला multi modal logistic park Assam के अंदर बनाया जा रहा है भारतमाला परियोजना के अकॉर्डिंग। किस लिए? ताकि air, road, roll, red, road, rail, waterways कहीं पे भी आपको जाना हो आप इजीली जा सकें, ऐसी कनेक्टिविटी ये पार्क प्रोवाइड करेगा। Then देखिए एसोफोइटिडा, तो इसको हींग कहते हैं and this is very important कि हींग जो है वो इंडिया में कल्टीवेट ही नहीं होती। इंडिया हर साल 600 करोड़, अ, जो, अ, अमाउंट है उसको इंपोर्ट करता है। ये, अ, पीडीएफ के अंदर लिखा हुआ है that it is not cultivated in India. And ये एक पेरेनियल प्लांट है, इसके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो इसकी जड़ों के अंदर ही होते हैं। ये आपको ईरान एंड अफगानिस्तान में मिलती है, हम वहाँ से इंपोर्ट करते हैं। Dry and cold desert condition के अंदर ये बन पाती है।
जो आपके council of scientific and industrial research है के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने अब एक मिशन लिया है हिमालयन बायो रिसोर्स पालमपुर के अंदर कि जो हींग है वो अब बनाएँगे कहाँ पर, हिमालयाज के अंदर। सो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। Then देखिए कुछ प्लेसेस इन न्यूज़ जैसे कि फिजी। फिजी आपका जापान में है, एक आइलैंड कंट्री है एंड ये आपको मेलानेशिया के अंदर मिलेगा। माउंट फिजी है। Then ये ओशियाना का पार्ट है, साउथ पैसिफिक ओशियन के अंदर देखने को मिलेगा। न्यूजीलैंड के नॉर्थ ईस्ट साइड में जाएँगे तो वहाँ से 1100 नॉटिकल माइल्स दूर है। इसके अंदर 330 से भी ज़्यादा आइलैंड्स हैं। I think वो माउंट फ्यूजी है जापान के अंदर। Then देखिए आसाम मिजोरम बाउंड्री इश्यूज, तो ये मैं आपको अगेन डायग्राम भी दिखाऊँगी कि आसाम एंड मिजोरम के बाउंड्री इश्यूज क्यों हो रहे हैं। तो 1857 में भी नोटिफिकेशन इशू किया था कि जो लुशाई हिल्स जो हैं वो कचर्स जो एरिया है उससे अलग है। 1933 में एरियाज भी डिमार्केट किए गए थे कि लुशाई हिल्स का एरिया यहाँ तक है, मणिपुर का एरिया यहाँ तक है। मिजोरम जो है वो आसाम की जो बराक वैली है उसको बॉर्डर करता है एंड बांग्लादेश को भी बॉर्डर करते हैं दोनों, मिजोरम भी एंड आसाम भी। तो डायग्राम के अंदर देखेंगे और आपको क्लियर हो जाएगा। Then देखिए मालाबार नेवल एक्सरसाइज, तो ये इन ऑस्ट्रेलिया भी ज्वाइन करेगा हमारी क्वाड कंट्रीज़ के साथ, इंडिया, जापान एंड यूएस के साथ। तो ऑस्ट्रेलिया ने तीन साल पहले रिक्वेस्ट किया था इसको ज्वाइन करने के लिए। Then देखिए पर्ल रिवर एस्टुअरी, तो पर्ल रिवर एस्टुअरी जो है वो हांगकांग, मकाऊ एंड जो मेनलैंड चाइनीज सिटीज़ हैं शेंजेन, ग्वांजो एंड डोंगुआन, उनको सभी को कवर करता है। चाइना की जो पिंक डॉल्फिन्स हैं वो यहाँ पर वापस पाई गई हैं, इसीलिए जो रिवर है ये न्यूज़ में आई है। Then देखिए पहला स्प्रिंग बोर्ड, नहीं सॉरी इंडिया स्प्रिंग बोर्ड, तो ये Indian bank and IIT Madras incubation cell का इनिशिएटिव है। तो नाम ध्यान रखिएगा। देखिए आई से ध्यान रखिए इंडिया स्प्रिंग बोर्ड, तो आई से इंडियन बैंक एंड I से आईआईटी मद्रास। वो स्टार्टअप्स जिनकी अच्छी टेक्नोलॉजी है, अच्छा कैश फ्लो है, तो उनको ये हेल्प करेगा एंड बैंक इनको 50 करोड़ तक का लोन भी प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा। Then देखिए infrastructure investment trust, infrastructure investment trust क्या होते हैं, जैसे म्यूचुअल फंड्स होते हैं ना, कि अगर आप कहीं पे इकट्ठे पैसे इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं तो आप म्यूचुअल फंड के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं एंड थोड़ी-थोड़ी अर्निंग्स रिसीव हो जाती हैं। तो इसी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट स्कीम क्या होता है, जैसे मान लीजिए रोड बनानी है, कोई बहुत बड़ी हाईवे बनाना है, तो उसके अंदर बहुत सारा पैसा चाहिए होता है। तो पैसा अगर नहीं है तो लोगों से पैसा लिया जाता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से पैसा लिया जाता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है एंड फिर बाद में जितनी भी अर्निंग होती है उसके अकॉर्डिंग लोगों को पैसा वापस मिल जाता है। तो इसे रेगुलेट करते हैं SEBI, that is securities and exchange board of India, according to regulations 2014। Then देखिए डेमचोक सेक्टर, तो जो डेमचौक सेक्टर है वो एक डिस्प्यूटेड रीजन है चार्डिंग नला एंड इंडस रिवर के बीच में। तो ये सिनो इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट है, चाइना एंड इंडिया के बीच में ये प्रॉब्लम है। दोनों के दोनों इस एरिया पर क्लेम करते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास ये मिलेगा। तो डायग्राम के अंदर हम ये देखेंगे चार्डिंग नला कहाँ पर है। Then देखिए लाइन ऑफ जो कंट्रोल है उसके पास स्मार्ट फेंसिंग की जा रही है 700 किलोमीटर तक, जिससे 10 लाख रुपए आएंगे पर किलोमीटर। Then इसको लिडार के through, light detection and ranging के थ्रू यूज़ किया जाएगा। Then let's see vessel traffic services and vessels traffic monitoring shipping. तो आप देखते होंगे वेसल्स जो होते हैं वो शिप्स को भी कहा जाता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग इसको लेके आई है। तो इसके थ्रू ये देखा जाएगा कि वेसल कहाँ पे खड़े होंगे एंड दूसरी जो हैजार्ड वार्निंग्स होती हैं, जैसे मान लीजिए कोई ओशियन है या वहाँ पे कोई हैजार्ड आने वाला है, सुनामी टाइप मीन्स कोई वेव्स आने वाली हैं, कोई साइक्लोन आने वाला है, तो इससे जो ट्रैफिक है वहाँ का कंट्रोल हो पाएगा। तो ये मैंडेटरी कर दिया है कि ये सर्विसेज प्रोवाइड करनी ही करनी पड़ेंगी according to International Meteorological Organization Convention SOLAS, that is safety of life at sea, क्योंकि समुद्रों के अंदर, सी के अंदर जो हमारी लाइफ होती है वो भी सेफ होनी चाहिए। Then देखिए I N S Kavaratti, तो I N S Kavaratti एक सब मैराइन वॉरफेयर है। 90% ये इंडियन चीज़ों से ही बनी है एंड इससे पहले जो है वो चार, ये मीन्स चौथे नंबर की है, इससे पहले तीन और हैं। I N S Kamorta 2014 में, I N S Kadmatt 2016 में, I N S Kiltan 2017 में। ठीक है, तो ये आपकी ध्यान रखिएगा A S W A anti submarine warfare है। ठीक है, नेवी के काम आएगी। प्रोजेक्ट 28 अप्रूव कर दिया गया था 2003 में। ये टोटली प्रीलिम्स फैक्ट है, इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि मैंने आ, मिस किया हो पीडीएफ से। सो आप इनको विदाउट सीइंग the PDF आप बस इन्हीं को करिए, no need to read that PDF again. Then देखिए कोवी रैप, तो कोवी रैप आईआईटी खड़गपुर ने बनाया है। इसकी कॉस्ट 5000 से भी कम की है। जो भी टेस्ट होता है वो एक घंटे से भी आ, कम में पूरा हो जाता है। तो कोविड नाइन्टीन अगर किसी को देखना है कि किसी को कोरोना है या नहीं है, तो एक आइसोथर्मल न्यूक्लिक एसिड मेथड को यूज़ करके पता लगाया जा सकता है, पेपर स्ट्रिप्स को यूज़ करके। जैसे प्रेगनेंसी का पता लगाया जाता है पेपर स्ट्रिप्स को यूज़ करके, इसी तरीके से इसको यूज़ करके भी कोविड का पता लगाया जा सकता है। Then देखिए what is Infomedic. Infomedic मतलब होता है बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले लेना। अब ये हम लोगों पर बहुत ज़्यादा लागू करती है कि हम क्या कोशिश करते हैं कि कोई भी, जैसे मान लीजिए अब हम यही करंट अफेयर्स कर रहे हैं, तो आप अलग-अलग जगह से मत कीजिए। अगर आप ये वीडियोस देख रहे हैं, believe me this is more than sufficient. आप इसी को रिवाइज़ कीजिए, इन्हीं के क्वेश्चंस कीजिए, इसके बाद टेस्ट सीरीज़ कीजिए। अगर आप ये करंट अफेयर्स भी करेंगे, इसके बाद अगर आप न्यूज़पेपर से भी करंट अफेयर्स के नोट्स बनाएंगे तो आपका काम हो ही नहीं पाएगा पूरा, क्योंकि ये मैं खुद कर रही हूँ, मैं एक साल से करंट अफेयर बना रही हूँ।
एंड this is, ये इसको बनाने में ही दो घंटे लगते हैं हर दिन। एंड अब तो थोड़ा मतलब जो स्पीड है वो बढ़ गई है, पहले ढाई घंटे भी लगते थे, तीन घंटे भी लगते थे। तो इसीलिए ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना वो भी वो क्या हो जाती है, काफ़ी ख़तरनाक हो जाती है कभी-कभी। तो इसलिए ज़्यादा जगह-जगह से करंट अफेयर्स मत कीजिए, आप एक ही चीज़ पे फोकस कीजिए। अगर आप कोई और मैगजीन कर रहे हैं, जैसे विजन I S की कर रहे हैं, तो बस उसी को प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। आपको ज़्यादा मन है कि भाई मैं दूसरों को भी देख लेता हूँ, तो बस सबके जो इंडेक्स होते हैं उसमें मैच कर लीजिए कि कुछ टॉपिक न्यू तो नहीं है या डिफरेंट तो नहीं है। बाकी आप हर किसी को मैगजीन को फॉलो मत कीजिए, अदरवाइज़ आप कभी भी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। कंप्लीट कर लेंगे तो रिवाइज़ नहीं कर पाएंगे, रिवाइज़ भी कर लेंगे तो फिर रिकॉल नहीं कर पाएंगे। इसीलिए रिवीजन भी करना है, रिकॉल भी करना है, टेस्ट भी देना है, तो एक कर, एक पर ही फोकस कीजिए। सो don't be infodemic, ठीक है, इन्फोमेडिक या इन्फोडेमिक। तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं लेनी है एंड फॉल्स एंड मिसलीडिंग तो बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अब ये डब्ल्यू एच ओ के जो चीफ साइंटिस्ट हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, ये सौम्या स्वामीनाथन ने कहा कि ये कोविड नाइन्टीन के टाइम पे बहुत गलत गलत इन्फॉर्मेशंस फैलाई गई हैं। Then देखिए consumer price index industrial workers का जो बेस ईयर है अब वो 2016 हो गया है। ये लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्री ने बताया है। इंडस्ट्रियल वर्कर्स से ध्यान रखिएगा, इंडस्ट्री में लोग काम करते हैं तो उसके लिए कौन सी इंडस्ट्री सोच सकती है, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्री सोच सकती है। यहाँ पे जो वेटेज दी गई है वो ज़्यादातर health, education, recreation and other expenses को दी गई है। फूड एंड बेवरेजेस की जो वेट है वो कम कर दी गई है, ठीक है। अगेन ये जो कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, उनके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी जो कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। Consumer price index industrial workers जो है वो इन्फ्लेशन को मेज़र करता है कि रिटेल प्राइजेस के अंदर कितना महंगाई हो रही है, ताकि जो डियरनेस अलाउंस है गवर्नमेंट स्टाफ का, इंडस्ट्रियल वर्कर्स का, उनको रेगुलेट किया जा सके। Then देखिए testimony of sexual assault victim enough for conviction. Now this is very important. Supreme court ने कहा कि अगर मान लीजिए कोई विमेन है उसके साथ कोई सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, या जैसे कि पॉक्सो एक्ट में पाया गया तमिलनाडु का एक man and thirteen year old child के साथ उसने सेक्सुअल असॉल्ट किया तो वो गिल्टी पाया गया, तो ऐसे टाइम पे जो विमेन है उसको भी अपना जो एविडेंस है वो भी उसी टाइम पे प्रूफ करना हो। So this is not so important कि जो सोल एंड जो ट्रस्ट वर्दी एविडेंस है विमेन का जो कि विक्टिम है वो इनफ है दूसरे को गिल्टी ठहराने के लिए। Then देखिए एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है Nag, that is A T G M, and ये डी आर डी ओ ने लॉन्च की। तो इसको कैसे याद करना है, इसको देखो मैंने ऐसे याद किया है कि डरो नहीं नाग से, तो डी आर डी ओ ने लॉन्च की है नाग, ठीक है, इस तरीके से लर्न की हुई है, याद रह जाती है। थर्ड जनरेशन की है ये पोखरन, पोखरन हमारे राजस्थान में पड़ता है। लैंड एयर बेस्ड प्लेटफॉर्म कहीं से भी इसको लॉन्च किया जा सकता है। चार से सात किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है।
ब्रह्मोस मिसाइल की बताइएगा कि कितनी है, उसकी 300 किलोमीटर से भी ज़्यादा की है। Then देखिए ट्यूबेरियल सलाइवरी ग्लैंड्स, तो ये मैं आपको दिखाऊंगी भी डायग्राम के अंदर। तो ये जो हमारा थ्रोट होता है उसके अपर पार्ट में ये मिलती है। नीदरलैंड्स के साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया है कि जो अपर थ्रोट थ्रोट है मीन्स नोज़ के पीछे एंड थ्रोट से ऊपर ये जो ग्लैंड्स हैं ये प्रेजेंट होते हैं। इन्हें सलाइवरी ग्लैंड्स और हैं तीन तरीके के, एक हमारे टंग के नीचे होता है, एक जॉ के नीचे होता है, एक जॉ से पीछे एंड चीक्स के बिहाइंड में होता है। तो ये तीन तरीके के और सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं जिसके थ्रू हमारा खाना जो है वो ईजीली ओइसोफेगस के थ्रू पेट के अंदर जाता है। Then देखिए life in miniature project. Life in miniature means जैसे आपने देखा होगा आपकी जो फोटोज़ होती हैं तो वो बहुत छोटी हो जाती है ना, तो लाइफ इन मिनिएचर का मतलब क्या होता है कि एक नेशनल म्यूजियम है ये आ, बिट, नेश, न्यू दिल्ली के अंदर ministry of culture and Google arts and culture ने इसको लॉन्च किया है कि मिनिएचर मीन्स जैसे आप पेंटिंग्स देखते हैं तो आप होते हो बड़े हो लेकिन पेंटिंग के अंदर आप छोटे दिखते हो, सो that is miniature. Then देखिए rent a bike facility in Kerala. तो केरला के अंदर इंडियन रेलवेज, इंडियन रेलवेज जो है वो काफ़ी कुछ कर रहा है। अभी इसका एक, अ, स्टेप और आएगा, पॉइंट और आएगा। तो ये 15 रेलवे स्टेशंस ने स्टार्ट किया है एंड यहाँ पे जो तिरुवनंतपुरम के जो रेलवे डिवीजन है वहाँ से जो कम्यूटर्स हैं उन्हें ट्रेन किया जाएगा। तो वहाँ पे बाइक फैसिलिटी भी मिलेगी ताकि लोगों को जो कम्यूटर्स हैं उनको हेल्प की जा सके। Then देखिए हिमालयन ब्राउन बियर्स, तो हिमालय के अंदर आपको ब्राउन भालू देखने को मिलेंगे जिन्हें Himalayan red bear, isobalan bear, do, uh, zoo टे ये भी कहा जाता है। हिमालयाज के अंदर ये सबसे बड़े कार्निवोरस हैं। 23 प्रोटेक्टेड एरियाज में पाए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में आपको मिलेंगे, उत्तराखंड में, जम्मू एंड कश्मीर में, तो ठंडे इलाकों में मिलते हैं। अब इनका जो आई you C N status है वो अलग-अलग है। लिस्ट कंसर्न है वैसे तो हिमालयाज में खतरे में है, हिंदू कुश में बिल्कुल क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो जो सिचुएशन है वो आगे आगे बढ़ती जाती है। लिस्ट कंसर्न मतलब खतरे की बात नहीं है, इंडेंजर्ड मीन्स खतरा है, क्रिटिकल इंडेंजर्ड मीन्स बहुत खतरा है। एंड इसके पूरे पूरे क्राइटेरिया होते हैं जो आप एनवायरनमेंट की बुक से भी पढ़ सकते हैं। Then देखिए किसान सूर्योदय योजना, तो किसान का अभी तो आंदोलन भी चल रहा है और यहीं पे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी थे उन्होंने गुजरात में किसान सूर्योदय योजना जो थी वो लॉन्च की गई थी, लॉन्च की थी कि दिन में भी इलेक्ट्रिसिटी दें फार्मर्स को ताकि वो इरिगेशन एंड फार्मिंग को अच्छे से कर सकें। Then देखिए माउंट गिरनार, तो माउंट गिरनार भी आपके गुजरात के जूनागढ़ जो एरिया है वहाँ पर मिलेगी। यहाँ पर जो लॉर्ड दत्तात्रेय है तो वो आपको देखने को मिलेगा। एंड एक क्षेत्र भी है जहाँ पे जो 22वें तीर्थंकर थे लॉर्ड नेमीनाथ, उनको निर्वाण भी अटेंड हुआ था, जैनिज्म के अंदर होते हैं हमारे 24 तीर्थंकर। तो यहाँ पे क्या है, एक रोपवे है, आपने देखा होगा जैसे कि आप क्या कहते हैं रस्सी बांधी जाती है एंड उस पर फिर एक ऐसे बॉक्स होता है उसके अंदर बैठ कर जाते हैं, सो that is ropeway. तो 2.3 किलोमीटर का है, लॉन्गेस्ट टेम्पल रोपवे है एशिया के अंदर। इसे बनाया है उषा ब्रेको लिमिटेड ने, ठीक है, 130 करोड़ रुपए इसके अंदर लगे हैं। Then देखिए एनेग एनेग माचना गोलम, सो ये एक स्नेक हेड्स है, इसकी भी मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगी। एक्विफर्स के अंदर ये रहता है एंड एक मूवी थी लॉर्ड ऑफ the rings, वहाँ से इसका नाम ये जो है वो लिया गया है। केरला के अंदर पाया गया है एंड ये ओरिजिनेट हुए थे गोंडवाना लैंड। गोंडवाना लैंड पहले एक ही था, उसके बाद वो एशिया एंड अफ्रीका के अंदर बट गया था। Then देखिए ओक्साकी खाड़ी, तो ये आपको मैक्सिको के अंदर मिलेगी। एक्चुअली खाड़ी क्या है, एक तरीके का बुनना होता है, ये जो बुनाई है ये हो रही है ओक्साका के अंदर, मैक्सिको के अंदर। ये प्राइम मिनिस्टर मोदी ने मन की बात में बताया। एंड खाड़ी इस प्लेस में देखिए इसलिए पहुंची क्योंकि जो महात्मा गांधी के ऊपर एक फिल्म बनी हुई है, वहाँ से एक जो रेजिडेंट था वो उससे इन्फ्लुएंस हो गया एंड वहाँ पे ये बनने लगे। Then देखिए इंडिया ऑस्ट्रेलिया इकोनॉमी हैकाथन, तो India and Australia I S, so very important. India and Australia की क्वाड कंट्रीज, then आपकी मालाबार एक्सरसाइजेस हो गई, तो इन सबको ध्यान रखिए। ध्यान तभी रख पाएंगे जब बार बार रिवाइज कीजिए, so revise revise and revise. तो ये Atal innovation mission and C S I R O ने लॉन्च की है ताकि ऐसे students, startups, medium small and enterprises दोनों नेशंस की वो आइडेंटिफाई करें, नए नए सॉल्यूशंस निकालें, अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी को बनाएं। Then देखिए डी ओ पी टी ने अनाउंस किया है कि वो जो चाइल्ड केयर लीव है उसके लिए रिफॉर्म्स करेंगे। अभी देखिए ऐसा होता है जैसे मान लीजिए कोई फीमेल एम्प्लॉय है एंड जैसे उनको बेबी होता है तो उसके लिए छुट्टियां मिलती हैं, लेकिन मेल एम्प्लॉयज़ को भी अब मिलेगी। जैसे मान लीजिए अगर कोई सिंगल मेल पेरेंट है, मीन्स कोई घर में कोई वाइफ नहीं है, दूसरी लेडी नहीं है, तो फिर क्या कर सकते हैं, जो सिंगल मेल पेरेंट हैं, फिर चाहे विडोअर्स हों, डाइवोर्सी हों या अनमैरिड भी हों, तो भी उनको चाइल्ड केयर लीव मिलेगी अब, ठीक है। तो ये रिफॉर्म्स आए हैं, इनके बारे में और न्यूज़ आएगी तो आपको साथ शेयर कर दी जाएगी। Then देखिए परंपरा सीरीज़, तो परंपरा सीरीज़ किस लिए है, म्यूजिक एंड डांस के लिए। नाट्य तरंगिनी एंड यूएन ने इसे ऑर्गेनाइज किया ताकि जो कुचिपुड़ी स्टाइल है डांस का, art and culture Nitin Singhania से पढ़ लीजिएगा, उसको पॉपुलराइज करने की बात कही गई है। 1967 में ये बनाया गया था, पद्म भूषण अवार्डी ने इसको बनाया था, राजा एंड राधा रेड्डी एंड कौशल्या रेड्डी ने, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, करंट अफेयर्स में पूछा जा सकता है।
हारपून कोस्टल डिफेंस सिस्टम, तो हारपून कोस्टल डिफेंस सिस्टम जो यूएस है वो अपने ये डिफेंस सिस्टम 2.4 बिलियन के ताइवान को बेचने वाला है। अभी हमने देखा था कि ताइवान के अंदर जो यूएस की वॉरशिप्स आई थी उसके वजह से भी जो चाइना था वो एनरेज हो रहा था। तो यहाँ पे हारपून क्या होते हैं, एक ऐसे हॉरिजन, एक ऐसे मिसाइल जिसे मैकडोनल्ड डॉगलस ने बनाया है एंड ये सभी तरीके के बारे में सब कुछ बता देते हैं। सो वेल एडवांस्ड है एंड अब ये यूएस ताइवान को बेच रहा है। ताइवान मैं अभी आपको डायग्राम में दिखाऊंगी। Then देखिए why October 27 is an infantry day, क्योंकि 26 OCTOBER 1947 को जब हमारा देश आज़ाद हो गया था तो जम्मू कश्मीर के जो महाराजा थे हरि सिंह, उन्होंने इंडिया के साथ एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन साइन किया कि वो इंडियन डोमिनियन का पार्ट बनना चाहते हैं एंड जो इंडियन ट्रूप्स है वो वहाँ पर जाएं ताकि जो पाकिस्तान वहाँ पे आने की कोशिश कर रहा था उनसे वो लड़ सकें। लेकिन फिर भी पाकिस्तान ने काफ़ी एरिया जो है वो एक तरीके से कब्जा कर लिया, जिसको आज की डेट में हम पीओके भी कहते हैं। UK to partner for developing GIFT City, तो गिफ्ट सिटी आपकी बनने जा रही है गांधीनगर गुजरात के अंदर, Gujarat international finance tech city and ये इंडिया की इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर भी होगा। एंड यूके जो है वो पैसे देगा, फंड ऑफ फंड्स क्रिएट बनाया क्रिएट किया जाएगा जिसे मैनेज करेगा एसबीआई का ग्रुप, ताकि जो यूके के जो फ्यूचर कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स हैं वो इंडिया के अंदर लाए जा सकें, क्योंकि पैसा आएगा तो अच्छा इन्वेस्टमेंट हो पाएगा। Then देखिए national programme and project management policy framework, तो इसके अंदर आपको यही ध्यान रखना है, ये इस तरीके का प्रोग्राम है जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर बने एंड दो, एक तो NITI Aayog and quality council of India ने इसको बनाने की सोची है। ठीक है, कैसे याद करोगे, नेशनल प्रोग्राम है तो नेशनल प्रोग्राम से ध्यान रख लीजिएगा नीति आयोग है एंड नीति आयोग जो है वो क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती। ठीक है, तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर की क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, तो NITI Aayog and quality council ने इसे लॉन्च किया है। Then देखिए ग्रीन दिल्ली, मैंने आपको पहले कहा था कि दिल्ली सरकार की बहुत सारी, आ, प्रोग्राम्स आएंगे, तो ये भी पॉल्यूशन से अगेंस्ट ही आया है, जैसे अभी हमने ऊपर पढ़ा था, आ, प्रदूषण के विरुद्ध। ठीक है, तो युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध, तो पॉल्यूशन के अगेंस्ट एक ऐप बनाई गई है कि अगर किसी भी सिटीज़न को कंप्लेंट करनी है या पॉल्यूशन का सोर्स बताना है या कोई पॉल्यूशन के नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहा है तो वो इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। Then देखिए कर्नाटका के गवर्नमेंट स्टाफ जो हैं उनको कहा गया है कि वो किसी फिल्म या सीरियल में काम ना करें। तो अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं कर्नाटका के अंदर तो वो फिल्म्स के अंदर एक्ट नहीं कर सकते, बुक्स में, सीरियल्स में, खास करके उसमें जो स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसी को क्रिटिसाइज़ कर रहे हों। फिल्म में भी काम नहीं कर सकते बिना किसी परमिशन के, किसी मीडिया प्रोग्राम को भी स्पॉन्सर नहीं कर सकते हैं। Then देखिए कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज इंपॉर्टेंट हैं इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो इनको आप लर्न कर लीजिए। देखिए तीन तो आपकी होती हैं सी, किस तरीके से मैंने किया लर्न किया हुआ है, तीन होती हैं आपकी C, coal, crude oil and cement. ठीक है, फिर इसको मैंने याद किया है किससे, एफ आपका आई नहीं है यहाँ पे, होना तो चाहिए, चलिए नहीं है। एफ ई एन से कीजिए। एफ है आपका फर्टिलाइज़र, ई है इलेक्ट्रिसिटी, एन है आपका नेचुरल गैस, ठीक है। इसके बाद मैंने इसको याद किया है एस आर से, ठीक है, शाहरुख खान से। तो एस आर से आपका steel and refinery product. I know बहुत अटपटी ट्रिक है बट मुझे ये याद रहती है। ट्रिपल सी है, फिर एफ ई एन है, फिर आपकी एस आर है, इससे हो गया coal, crude oil, cement, fertilizers, electricity, natural gas, steel and refinery products. आपको याद हो जाए तो आप कर लीजिएगा। Then ये 40% जो वेट ऑफ आइटम्स है इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। कोर मीन्स एक ऐसी इंडस्ट्री जो किसी भी कंट्री को चलाने के लिए ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का है, फिर इलेक्ट्रिसिटी, फिर स्टील, फिर कोल, फिर क्रूड ऑयल, फिर ऑयल, फिर नेचुरल गैस, फिर सीमेंट, फिर fertilizers, because obviously fertilizers are not so good. अब न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ये जो कोर सेक्टर है ये श्रिंक हो रहा है मार्च से ही, कोविड की वजह से भी इसका कारण है। Then देखिए credit default swap. Credit default swap एक एग्जाम्पल है क्रेडिट डेरिवेटिव ट्रांजैक्शन का, जहाँ पे जो क्रेडिट प्रोटेक्शन है वो बोट एंड सोल्ड की जाती है। क्या मतलब है इसका, जो कॉमर्स है उनको समझ में आता होगा, जो कॉमर्स बैकग्राउंड से नहीं है उनको मैं समझाने की कोशिश करती हूँ। मान लीजिए आपने कहीं से लोन लिया एंड किसी और पर्सन को आ, आपको देना है, ठीक है। ये मान लीजिए ए है, ये बी है, ये सी है। पहले बहुत लेमन लैंग्वेज के अंदर समझिए। आपने मान लीजिए बी से लोन लिया, बी ने बी ने क्या किया, ए से लोन लिया, और आपने क्या लिया हुआ है, लोन सी से लिया हुआ है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपको क्या करना है, आ, मैंने अलग-अलग बोल दिया। सी ने मान लीजिए आपसे लिया हुआ है, दोबारा मैं आपको बता देती हूँ, ये ए है, ये बी है, ये सी है। आपने लोन लिया है बी से, सी ने लोन लिया है आपसे। अब मान लीजिए आप जो है वो इस क्षमता में नहीं है कि आप ए को लोन पे कर पाएँ, तो आप यहाँ पे सी को इन्वॉल्व कर लेते हैं कि सी जो तुम्हें मुझे लोन देना है, अगर मान लो आ, मैं जो है वो ए को लोन नहीं दे पाता हूँ, तो तुम मुझे ना लोन देने की बजाय तुम ए को लोन दे देना। तो this kind of system is something related to this. तो यहाँ पे जो एक पार्टी है वो एग्री हो जाती है कि तुम्हारी जो पेमेंट्स करनी होंगी वो हम कर देंगे। अगर कोई क्रेडिट इवेंट प्रोटेक्शन आता है, मीन्स मान लीजिए आप बैंकरप्ट हो जाते हैं या कोई और सिचुएशन आ जाती है, तो आप पेमेंट करेंगे, ठीक है, ज़्यादा हो कम हो तो वो पहले से ही डिसाइड हो जाती है अगर कोई भी ऐसी बेकार सिचुएशन आती है तो। तो आरबीआई न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि आरबीआई ने नए जो क्रेडिट डिफ़ॉल्ट जो स्वैप के जो नॉर्म्स हैं वो इशू किए हैं नए नए फ्रेश। Then देखिए चिल, तो ये चिले भी बोलते हैं, I don't know इसका करेक्ट नेम क्या है, तो ये आपको साउथ अमेरिका में मिलेगा। यहाँ पे बहुत प्रोटेस्ट हो रहे थे, यहाँ पे रेफरेंडम हुआ, रेफरेंडम मीन्स लोगों को वोट करने के लिए कहा, एंड यहाँ पे लोगों ने वोट किया कि कंट्री के अंदर जो 40 साल पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन आया था ये दोबारा से लिखा जाना चाहिए एंड एक नई असेंबली भी बननी चाहिए 155 मेंबर्स की, ताकि एक नया कॉन्स्टिट्यूशन ड्रॉ हो सके। ऐसा क्यों? क्योंकि जो अभी वहाँ पे जो चार्टर चल रहा है वो एक डिक्टेटर एंड जो मिलिट्री लीडर थे पिनोचेट, उनके थ्रू ड्राफ्ट किया गया था एंड उन्होंने जो बहुत मीन्स बिना इनपुट्स के थ्रू ही कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया। तो इनइक्विटीज़ फेल फेस करनी पड़ती हैं चिले के लोगों को। ठीक है, तो आप इनको चीले याद रखिए, ये चीले हैं, ठीक है, जस्ट फॉर फन। Then देखिए नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल, तो नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल को एक एक्रेडिटेशन मिल गया है I S O one seven zero two zero twenty twelve का। किसने दिया है? नेशनल एक्रेडिटेशन बोर्ड ने दिया है फॉर सर्टिफिकेशन बॉडी। एक बॉडी होती है, ये एक्रेडिटेशन देती है, जैसे आप पास हो जाते हैं तो आपको डिग्री मिलती है ना, तो सिमिलरली ये भी इनको एक तरीके से डिग्री देते हैं। क्यों? क्योंकि ये इंस्पेक्शन करेंगे, ऑडिट करेंगे फूड सेफ्टी से रिलेटेड एंड एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का। तो अब ये जो है वो देखेंगे कि सही से काम हो रहा है या नहीं। इनको ये जो सर्टिफिकेशन है वो तीन साल के लिए दिया गया है food safety and standard authority of India regulations 2018 के according and warehousing development and regulatory authority rules 2017 के अकॉर्डिंग। नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल 1958 में बनाई थी, ministry of commerce and industry ने बनाई थी। ये Tokyo based Asian productivity organisation का भी पार्ट है, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी फाउंडर मेंबर है। Then देखिए ऑपरेशन मेरी सहेली, अभी मैंने आपको बताया था इंडियन रेलवेज ने क्या स्टार्ट किया था कम्प्यूटर्स की हेल्प के लिए, तो बताइएगा। एंड अभी मैंने आपको कराया था, तो देखते हैं कितना याद है। विमेन की सिक्योरिटी के लिए अब मेरी सहेली लॉन्च किया गया है, तो यहाँ से जो विमेन है अगर वो किसी स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक जाती हैं तो वहाँ पे जो आरपीएफ, जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के जो एम्प्लॉयज़ होंगी वो उन्हें हेल्प करेंगी। Then देखिए पेटेंट्स अमेंडमेंट रूल्स 2020, तो अब बस ये है कि जो पहले जो लोग होते थे उनको बहुत सारे जो पेटेंट राइट्स होते थे उनके लिए बहुत सारे फॉर्म भरने होते थे, अब एक ही फॉर्म भरना है, that is form number 27। Coastal shipping bill 2020, तो ये पार्ट 14 के अंदर आता है मर्चेंट शिपिंग एक्ट 1958 के अंदर। यहाँ पे जो भी लाइसेंस लेने होते हैं कोस्टल ट्रेड के अंदर इंडियन फ्लैग वेसल्स को, तो वो सब खत्म कर दिए गए हैं। कोस्टल मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट को इंटीग्रेट कर दिया गया है इनलैंड वाटरवेज से। इनलैंड वाटरवेज मीन्स जो हमारी कंट्री के अंदर ही रहे। तो ये national coastal and inland shipping strategic plan का पार्ट है। तो ये आप मेंस में भी यूज़ कर सकते हैं पॉइंट्स को, लेकिन अगेन याद होने चाहिए। Then wild life institute of India जो है वो स्टडी करने जा रहे हैं ऑलिव रिडले टर्टल्स पे। ये बहुत छोटे छोटे एंड बहुत सारे होते हैं, पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन ओशियन के अंदर आपको ये मिलेंगे। खास बात इनकी ये है जो नेस्टिंग ये करते हैं वो बहुत अलग, मीन्स एक जगह पे रहकर करते हैं। एंड कैम्प्स रिडले जो टर्टल्स हैं इनके भाई बहन हैं, ठीक है, ये भी इनके साथ ही रहते हैं। इनकी जो नेस्टिंग है उस तरीकों को कहते हैं अरीबाडा, ठीक है, एक ही बीच पे सभी आके एग्स देते हैं। इनकी नेस्टिंग साइट्स फेमस है, एक है ऋषि कुल्या रुकरी कोस्ट, दूसरी है गहीर गहिर माथा बीच at Debi river, so important, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Then देखिए पंजाब ने जो बस ऑपरेटर्स हैं उनके लिए 100% जो टैक्स है वो वेव ऑफ कर दिया, ख़त्म कर दिया है, चाहे वो छोटी स्कूल या फिर कैरेज बस हो।
विमेन साइंटिस्ट के लिए एक स्कीम आई है, that is power scheme. उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ को प्रमोट करना है ताकि वो रिसर्च करें एंड ताकि जो जेंडर डिस्पैरिटी है वो कम हो। इसे लॉन्च किया है science and engineering research board ने एंड इसके अंदर दो कंपोनेंट्स हैं, एक तो है पावर फेलोशिप एंड दूसरी है पावर रिसर्च ग्रांट्स। Then देखिए गवर्नमेंट ने ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए जो है वो दिए हैं, मींस प्रपोजल्स जो है वो क्लियर कर दिए हैं सैमसंग का for production linked scheme. Production linked scheme जो है वो इसीलिए है कि अगर इस तरीके का प्रोडक्शन होगा तो गवर्नमेंट जो होती है वो कुछ आपको बेनिफिट्स देती है। ये क्लियर किसने किया है? Ministry of in, in sorry ministry of electricity and information technology ने, ठीक है, एंड IT ने। तो सिक्सटीन प्रपोजल्स इंप्रूव कर दिए हैं। अब थोड़े डायग्राम्स देख लेते हैं। ओके, सो ये है आपका एक्वापोनिक सिस्टम। इसके अंदर आप देख सकते हैं एक्वापोनिक्स, जहाँ पर, अ, जो प्लांट है एंड एनिमल, तो ये फिश है एंड ये प्लांट है। So this is your aquaponic system. Then ये आप देख सकते हैं this is your Taiwan area, ये आपका चाइना है, ये आपका हांगकांग है, ठीक है। इस तरफ हमारा इंडिया पड़ेगा, तो ये आपका ध्यान रखिएगा, ये ताइवान एरिया है जहाँ पे यूएस की वजह से दिक्कत आ गई है। Then देखिए this is Bahrain, ये आपका सऊदी अरेबिया है, ठीक है। तो ये एरियाज ध्यान रखिएगा। ये आपका Gulf of Oman and Persian of Gulf है, जहाँ से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज यहाँ पे है, लास्ट ईयर काफ़ी न्यूज़ में था। ये देखिए ये है आपके स्किंक्स, तो इस तरीके का देखने में होता है। ये है आपका साधना पास, ये है आपका साधना पास, ठीक है, जहाँ से जिसको पहले नस्तचुम पास कहा जाता था। Then ये आप देखिए कंट्री का जो पहला मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट जो बन रहा है भारत पली, आ, भारत माला परियोजना के अकॉर्डिंग, तो ये आसाम के यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। Then ये है आपका फिजी, सो ये फिजी न्यूजीलैंड से ग्यारह सौ किलोमीटर दूर, तीन सौ तीस आइलैंड्स हैं इसके अंदर। ये आप देख सकते हैं असम बॉर्डर का जो इशू है, तो ये वाला पॉइंट है बेसिकली, ये वाले पॉइंट्स हैं, ठीक है। Then ये देखिए ये पर्ल रिवर है, this is यहाँ पे थोड़ी ये है Pearl River estuary, this is your Pearl River estuary. Estuary ऐसी ही बनती है, जैसे डेल्टा जो होता है वो तो आपका आ, अलग से बनता है, एस्टुअरी ऐसे बनती है, हाफ पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, मतलब दो बराबर हिस्सों में। ये आपके इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है, सो इसको ज़्यादा हमें नहीं देखना। ये, ये एरिया आप ज़रूर देखिए, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, इस बार एग्जाम में भी पूछा गया था। सो ये आपकी अक्साई चीन है, मेरी जो चाइना ने ऑक्यूपाई कर ली थी, यही वो एरिया है एंड जिसको चाइना ने हमारे जो कश्मीर का हिस्सा है उसको कैप्चर करके रखा हुआ है। ये आपका लेह लद्दाख हो गया। यहाँ पे आपकी जो ये है पेंगोंग लेक है ये आपकी, ठीक है। यहाँ पे आपकी ये चुशुल वैली है, ये है आपका डेमचौक एरिया।
देन ये देखिए ये सिस्टम है जिसके थ्रू पता चलेगा सारा, जो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग जो है वो पता करने की कोशिश करेगी। So thank you so much. Video पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 लाइक करें, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए नीचे, आपको अच्छी लगती है वीडियोस, नहीं अच्छी लगती हैं, कोई सजेशन देना चाहते हैं तो दीजिए, एंड subscribe ज़रूर कीजिए। Okay, so thank you.